लेकिन बहुत दिनों से सिर्फ विस्की वोटका और रम हो रहा था तो मैंने सोचा क्यूं नहीं आज हम लोग बीडियो लाते हैं और जैसे कि तुम देख सकते हो भाई दूनों ही कमाल का बीडियर है हमारे पास सिर्फ देखना है कौन सबसे ज्यादा इच्छा है एक बेल्ज चलो वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कौन सा सबसे ज़्यादा बेटर है टेस्ट में और यह मेरा रिविवू है मेरे प्रस्पेक्टिव्स से है की मेरा टेस्ट बइवार्ड और मेरा व्यूयू मेरा भूगा लेकिन तुम लोग का जो विवैए तुम लोग को राइक बस कर देना उसी के साथ वीडियो चाहते है लेट को सबसे पहले हम लोग ट्राइए करने वाले हूँ गार्डे लेट सी सो भाई हूँ गार्डेन एक बेल्जियम ब्रैंड है मैंने इससे पहले कभी ट्राइए नहीं के इस इस फर्स ताइम मैं ट्राइए कर रहा हूं यह 330 ml का है और इसका जो प्राइज है वाइजब आंगा ने वन हंडर एनएटी फाइब रूपीज यह काफी ज्यादा मेहंगा है देखते हैं नो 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 Só just for it पाव हो गार्डन जैसे कि तुम देख सित्तों यह तो जो फोम निकला है कमा मैं ऐसे कहा जाता है कि जिस नियादा फोम होता है वो टेस्ट भी अच्छा करता है और क्वालिटी वाइस भी वह काफी हो दो देखते हैं कैसा होता है इसका फोम थोड़ा कम जाए उसके बाद हम लोग पिएएंगे काफी ज्यादा फो में यार वैसे तुम लोग को मेरा नया हैट कैसे लगा ये नया स्टाइट भाई बड़ा अजीब टेस्ट है यार वैसा बीयर मैंने कभी ट्राइ नहीं किया ये बहुत लगे मैंने अभी तक बहुत सारे बीयर ट्राइ किया लेकिन ये उन सब में से बहुत ज्यादा अलग है टेस्ट में है कमाल का स्मूथ हार फिर्स्रीट घूड़ बहुत ज्यादा स्मूथ है पर टेस्ट मझे तो अजीब है लेकिन इस गूड इस गूड इस गूड यह इसी ली एवल एवल नहीं है दुर्गापूर में यह वेस्ट मंगल में कही पर भी मैक्सिमम बार में यह नहीं मिलता इस वेरी कॉस्ट्ली और इसलिए शाय नहीं मिलता तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है इसका बड़ा पोतल वैसी भी नहीं आता तो मैं इसे आउट अफ टेन लाइक हम गुड काफी स्मूध है वाई लेकिन इंडियन टेस्ट बढ़ है अपना यार तो यह मैं पूरा टेन आउट अफ टेन तो नहीं दे सकता लेकिन आई विल गो फॉर लाइक सेवन सेवन आउट अच्छा है लेकिन प्राइस का भी धियान रखो भाई प्राइस बहुत ज्यादा हाई है और तुम जहां से भी देख रहे हो वहां का प्राइस क्या है मुंबाई दिल्ली या बाहर कोई भी कंट्री से देख रहे हो तो तुम्हारे वहां का क्या प्राइस हो गार्डेन का व नेक्स्ट तो सोब नेक्स जो बीर है हमारे पास वह एंग फिशळ इंन फिशर अल्टरा मैक्स यह लाग इंटियन्ड ब्रेंड ऑविसली तुमें पता आई है मैं इसके बहुत सारे और भी एक फिशर फिर के लेकिन यह जो है अल्टरा मैक्स यह उनमें से साथ सबसे ज्याद रुपीज, 330 ml का ये बोतल है, और इसका भी शायद 5% अलकोहल है, हाँ 5% अलकोहल परसेंटेग है, लेट्स ओपन देए, इसमें क्लिप है यार, इसको, ओपिनर की जरुद नहीं है, इसमें फोंग थोड़ा कम है, थोड़ा, काफी ज्यादा कम है, उसके हिसाब से वोगार्डन में ज्यादा फों था, लेकिन लगता ये वाला, अब अच्छा लग रहा है ना, भाई मैं सच बता रहा हूं, ये 100 रुपीज का है, वो 185 का है, लेकिन जो इंडियन टेस्ट है उसमें नहीं आ रहा था, बिल्कूल नहीं आ हम लोग इंडिया में रहते हैं, तो वो एक टाइप का ड्रिंक्स पीते हैं, इसलिए ये बहुत बहुत स्मूध है, नॉर्मल किसी भी किंग फिचर से बहुत ज्यादा स्मूध है, ये अल्टरा मैक्स, इस लवली भाई, ये बहुत में ठंडा चिल करके पीरा तो और ज्या इसलिए मैं आउट आउट अफ 10 ही दोगा, 10 आउट आउट अफ 10, कमाल कर बाकि बहुत सारे किंग फिचर के और हैं, इसके सामने कुछ नहीं है, हुग गाडन भी कुछ नहीं है, मुझे बता है कुछ लोगों को तोड़ा पुरा लगेगा, जो लोग को बाहर अगर अगरी हुग लवली, चीर्ज, आज के लिए इतना ही था है, होप तुम लोगों को वीडियो अच्छा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेर कर देना, तुम्हारा फेप्रेट कौन सा है, वो कमेंट बाक्स में जरूर बिंदास हो के लिख सकते हो, और सब्सक् मिलते हैं नेक्स वीडियो पर तब तक लिए टाड़ा, पाई